दोस्तों नमस्कार, हिंदी की बिंदी चैनल पर मैं dr. pradeep प्रसन्न आप सबका स्वागत करता हूं। आइए आज कुछ नई बातें सीखते हैं।
विद्यार्थियों, आज की वीडियो बना रहे हैं राजस्थान में हवाई अड्डे, राजस्थान में परिवहन को लेकर के। ये वीडियो मुख्य रूप से राजस्थान में होने वाली राजस्थान सामान्य ज्ञानराजस्थानजीके की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आने वाले हैं, जैसे कि स्कूल शिक्षक प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय श्रेणी के, कॉलेज लेक्चरर के लिए, पटवार परीक्षा के लिए, लिपिक के लिए, सेट के लिए, आरएएस के लिए, आरटेट के लिए, रिट के लिए या और भी अन्य परीक्षाओं के लिए, <clears throat> विशेष रूप से जो राजस्थान में सामान्य ज्ञान जीके के प्रश्न पूछे जाते हैं इनसे संबंधित। आइए हम वीडियो वीडियो शुरू करें। उससे पहले आप सबसे एक आग्रह है, यदि आपने hindi ki bindi channel को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को जरूर दबाएं ताकि कोई वीडियो आप मिस न कर पाएँ। आइए तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। जैसलमेर हवाई अड्डा जैसलमेर, इसे भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण द्वारा वायुसेना अड्डे से संचालित किया जा रहा है। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ने यहाँ नया टर्मिनल बनाया है। यहाँ सेवाएं सितंबर 2017 से शुरू कर दी गई। नाल हवाई अड्डा बीकानेर, इसे भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण द्वारा वायुसेना अड्डे से संचालित किया जा रहा है। यह वायुसेना का भूमिगत हवाई अड्डा है। फलोदी हवाई अड्डा जोधपुर, सूरत सूरतगढ़ हवाई अड्डा गंगानेर गंगानगर, उत्तरलाई वायुसेना हवाई अड्डा बाड़मेर। ये भूमिगत सैनिक हवाई अड्डा है। एक अगस्त उन्नीस सौ तिरपन को वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। राष्ट्रीय विमान सेवा का संचालन इंडियन एयरलाइंस द्वारा किया जाता है, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। अंतर्राष्ट्रीय विमान सेवाओं का संचालन एयर इंडिया कंपनी द्वारा किया जाता था, जिसका मुख्यालय मुंबई में है। National aviation company of India limited 24 अगस्त 2007 को इंडियन एयरलाइंस और एयर इंडिया का विलय कर इस नई विमानन कंपनी का गठन किया गया। एमएससीआईएल का ब्रांड नाम एयर इंडिया शुभंकर महाराजा है। पांच हवाई अड्डों को मिला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा। केंद्र सरकार ने उत्तर प्रदेश के लखनऊ, वाराणसी, दक्षिण भारत के तिरुचिरापल्ली, मैंगलोर और कोयम्बटूर समेत देश के पांच हवाई अड्डों को पूर्ण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों का दर्जा 4 अक्टूबर 2012 को प्रदान किया गया।
राजस्थान में वायु परिवहन, राजस्थान में वायु परिवहन का विकास अति सीमित हुआ है। राज्य के केवल तीन नगर अर्थात जयपुर, जोधपुर, उदयपुर में ही नियमित वायु सेवाओं से जुड़े हुए हैं। वायुदूत की सेवाओं के अंतर्गत जैसलमेर, बीकानेर, कोटा के मध्य वायु सेवा प्रदान करने के प्रयत्न किए गए, किंतु वे अभी भी नियमित वायु सेवा इन नगरों के मध्य प्रारंभ नहीं कर पाए हैं। कोटा और बीकानेर से शीघ्र वायु सेवा प्रारंभ होने की संभावना है। जयपुर के हवाई अड्डों को अंतर्राष्ट्रीय स्वरूप दिया जा चुका है। अजमेर के लिए वायु सेवा प्रारंभ करने हेतु किशनगढ़ में हवाई अड्डा बनाने का कार्य प्रारंभ हो चुका है। वास्तव में राजस्थान जैसे बड़े राज्य में पर्यटकों के आकर्षण के केंद्र वायु सेवा का विस्तार आवश्यक है। राज्य में पर्यटक उद्योग आदि को बढ़ावा देने हेतु वायु सेवा प्रारंभ होना आवश्यक है, क्योंकि इसी की सहायता से राज्य का आर्थिक विकास नई दिशा मिलेगी और राज्य का देश और विदेश के अन्य भागों से संपर्क संभव हो सकेगा। राजस्थान में सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनतीस में जोधपुर के महाराजा श्री उम्मेद सिंह ने फ्लाइंग क्लब खोला था। राजस्थान में जुलाई 1950 से दो वायु सेवाएँ कार्य कर रही थी, एक एयर इंडिया जो मुंबई, अहमदाबाद, जयपुर, दिल्ली मार्ग पर और दूसरी Indian National Airways company Delhi, Jodhpur, Karachi मार्ग पर अपनी सेवाएँ क्रमशः जयपुर और जोधपुर को प्रदान कर रही थी। एक अगस्त उन्नीस सौ तिरपन में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। अब राज्य में जयपुर, उदयपुर, कोटा और जोधपुर, दिल्ली, अहमदाबाद और मुंबई हवाई सेवाओं से जुड़े हुए हैं। यह सब स्थान इंडियन एयरलाइंस कॉरपोरेशन से संबंधित हैं। इसके अंदर वायु सेवा उपलब्ध कराने वाली दूसरी कंपनी वायुदूत की नियमित सेवाओं के अंतर्गत अब जोधपुर, जैसलमेर व बीकानेर भी देश के अन्य मार्गों से जुड़ गए हैं। उदयपुर अहमदाबाद के बीच इंडियन एयरलाइंस में एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से और जयपुर दिल्ली के बीच सिटी लिंक एयरवेज से 18 अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे से अपनी अपनी विमान सेवाएँ प्रारंभ कर दी हैं। इस प्रकार राज्य देश की वायु सेवा में उचित स्थान पा गया है। अजमेर को भी शीघ्र ही वायु सेवाओं मानचित्रों में उचित स्थान मिलेगा। अजमेर को भी शीघ्र ही इनसे जोड़ने का प्रावधान है। नागरिक उड्डयन गतिविधियों के संचालन हेतु राज्य में नागरिक उड्डयन शिक्षा, नागरिक उड्डयन विभाग के नियंत्रणाधीन निदेशालय नागरिक विमान स्थापित है, जिसका गठन एक अप्रैल 2012 को किया गया था। इससे पहले राजस्थान में 20 दिसंबर 2006 को नागर विमानन विमान निगम लिमिटेड की स्थापना की गई थी। इसका उद्देश्य राजस्थान सरकार के पास उपलब्ध हेलीकॉप्टर और वायुसेना का वाणिज्यिक उपयोग करने के लिए प्रस्ताव तैयार करना है। <clears throat> राजस्थान में वर्तमान में कुल 18 एयरपोर्ट हवाई पट्टियाँ हैं। वर्तमान में राजस्थान में आठ हवाई अड्डे हैं, जिनमें से तीन हवाई अड्डे भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के अधीन एयरपोर्ट सांगानेर, जयपुर, डबोक, उदयपुर, कोटा है। पाँच हवाई अड्डे भारतीय वायुसेना के अधीन हैं। बीकानेर, जैसलमेर, सूरतगढ़, बाड़मेर, रातानाड़ा, फलोदी हैं। राजस्थान में उपस्थित एयरपोर्ट पट्टियों में से काकरोली राजसमंद पट्टी जे के ग्रुप के अधीन है। पिलानी झुंझुनू हवाई पट्टी बिरला ग्रुप के अधीन है। राज्य सरकार के अधीन सोलह हवाई पट्टियाँ हैं। जैसलमेर में राज्य का पांचवा सिविल एयरपोर्ट बनाया जा रहा है। बाड़मेर में उत्तरलाई वायुसेना हवाई अड्डा और बीकानेर में नाल हवाई अड्डा है, जो भूमिगत सैनिक हवाई अड्डा है। किशनगढ़ में भी हवाई अड्डे का निर्माण किया जाना प्रस्तावित है। जोधपुर और बीकानेर के हवाई अड्डे सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण। बीकानेर और सूरतगढ़ की हवाई अड्डे भूमिगत हैं। बीकानेर भारत के सर्वश्रेष्ठ सैनिक हवाई अड्डों में से एक है। जोधपुर अंतर्राष्ट्रीय महत्व का वायुसेना का हवाई अड्डा है, जहाँ प्रशिक्षण सुविधा भी उपलब्ध है। इंडियन एयरलाइंस और वायुदूत वायुदूत की हवाई सेवाओं के कारण राज्य में राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन के भी संख्या में काफ़ी वृद्धि हो रही है। विद्यार्थियों, आज के लिए इतना ही। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो आपने पूरी देखी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आपके मन में कोई सवाल है, कोई जिज्ञासा है, कोई प्रश्न है तो आप कमेंट्स के माध्यम से पूछिए, हम उसका समाधान करने की कोशिश करेंगे। अंत में आप सबकी प्रेरणा के लिए एक मुक्तक मेरे द्वारा लिखी गई अर्थात चार पंक्तियाँ। अपने ख्वाबों को उड़ान देना चाहता हूँ, मैं अपनी मोहब्बत को नाम देना चाहता हूँ। यह दिल की बात है, इसे दिल से सुनिए, उल्फत से नफरतों को विराम देना चाहता हूँ। आपके अपने ख्वाब हैं, उनसे पूरा करने की कोशिश कीजिए, उन ख्वाबों से मोहब्बत कीजिए और जो परिश्रम चाहिए उन ख्वाबों को पूरा करने के लिए वो दत्तचित्त होकर के आप उसे कीजिए। निश्चित रूप से मंजिल आपको मिलेगी, आपके ख्वाब पूरे होंगे, आप उड़ान भर सकेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं। नमस्कार।